असलाव अलेकुम, हलो दोस्तों, मैं जुलेखारफाद, जुलेखासकिचन.com से, अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं, तो लाल सब्सक्राइब का बटन दपाएं, उसके बराबर में जो पेला आइकन हैं, उसे भी क्लिक करें, और नोटिफिकेशन पर, ऐसा करने से, आपको मेर सबसे पहले देखने मिलेगी, वो भी फ्री में, और रेसेपी अच्छी लगे तो लाइक सरूर कीजिएगा, तो चलिए देखते हैं, आज की रेसेपी, तो चलिए, आज हम बनाते हैं, एक बहतरीन सा फ्राइड आइटम, जिसका नाम है, मायो चिकन ब्रेड रोल्स, बहुत जरूरत भी नहीं पड़ती है, कुछ रमजान की बड़िया सी रेसेपी, मैंने मेरे चैनल पर अफ्लोड किया, आप लोगों के लिए, लिंक डिस्क्रिप्शिन के अंदर दाल देती हूँ, आप अहाँ चेक कर लीजिएगा, यदि कि मैंने खोल कर दिखाया, क्या बड़िय अचिदार टेस्टे, इतना डिलिशिस है ना कि मैं आपको भता नहीं सकती, माश्राला, तो चलिए शुरू करते हैं, आज की रेसिपी, सबसे पहले मैंने चिकन बॉल कर लिया था, ये 200 गराम चिकन बॉल्लेस है, मैंने थाइ पोशन लिया, आप ब्रेस पोशन को भी बॉल अब जब ठंडी हो गई तो मैं एक बाउल के अंदर इसे श्रेड करके डाल देती हूँ, इसमें डाल दीजिए वन फूथ कप कटी हुई बारिक पत्ता गूबी और वन फूथ कटी हुई बारिक एगदम शिमला मिर्ज, दोन ही एगदम बारिक काठना है, आप चाहें तो आपनी मन पसंद कोई और सब्सेदी भी लेः LC ते जिसमें दाल दीजिए नम्मक श्वाद नुसार, चाहा चमच काली मिर्चों का पावडर, चाहा चमच काली मिर्चों का पाउडर, च dépली पाउडर, चाहा चमच, चार्ट मसाला, चूटश-चे चमच चनमच, भुना और लिए बच्चों के लिए बना रहा है तो चिली सॉस आप अवाइड कर सकते और मिड़्चियां भी बच्चों के स्वाधनुसार ही आप दालिएगा सारी चीदों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिये एक फ्रेश ब्रेड का प्राकेट लीजिए एक एक करके ये सारे ब्रेड के कट्थे निकाल दीजिए चारो कॉनर जिसे कहते हैं और साइट पर रख दीजिए फिर एक ब्रेड लीजिए इस तरीके से बेलन से आप बेल लीजिए तो चपता हो जाएगा वैसे ये जो मैंने सार इसके जो कठे हैं आप चाहें तो इसका पीस कर ब्रेड क्रम्स बना लें या कोई सब्जी में डाल दें अब यह जो चप्टा करके रखा है ना ब्रेड उसके बीच में एक कीबल स्पून जितना मिक्स्चर दाल दीजिए लंबा करके दालिएगा और जो लंबी साइट पे इस तरीके से हातों की मदद से फ्रेश पानी लगाए रोल कीजिए और थोड़ा सा प्रेस कीजिए जहां प इस तरीके से आप सारे बना लें मैं आपको फिर से बता देती हूँ एक प्रेड को आप चप्टा कीजिए मिक्स्चर को बीच में रखिए लंबा करके एक साइट पे साफ पानी लगाईए इस तरीके से और अब इसे रोल करकर प्रेस कीजिए और पानी की जगा पर चिटक और जो साइट्स है उस पे भी पानी लगाईए और इसे चिटकाईए थोड़ा अंदर पानी दालिए थोड़ा आपके हाथ में पानी होगा तो इस तरीके से दोनों साइट्स पे जो लगेंगे ना चिटक जाएंगे वह बहुत अच्छे से तो ये बन गया हमारे रोल इसी तरीके से एक एक करके बनाते जाएं और साइट पर रखते जाएं और अगर आपके पास समय हो तो आप फ्रिज में रख दीजेगा क्योंकि हम जो गीला कर रहे हैं तो थोड़ी समय के बाद आप फ्राय करें तो जादा बैठर रहेगा तो इस दर्मियां फ्रिज में भी और दूसरी बाद बैस्ट यह रहेगा कि फ्रेश प्रेड लीजेगा यहां पर मैंने थोड़ा सा गेंग के आटे में थोड़ा सा पानी डाल कर इसका गाड़ा गोल बना लिया है तेल फास्ट आज पर चालू कर दीजी अच्छा गरम हो जाता है तो मीडियम आज कर दीजी वैसे मैं डीप फ्राइ कर रहे हूं आप चाहें तो शालो फ्राइ कर सकते हैं अब आपने क्या करना है यह गोल मैंने सरफ आप लोगों को बताने के लिए किया है लेकिन मैं इस्तमाल नहीं करूंगी आप इस तरीके से भी कर सकते हैं इसके लिए आपको बता रहे हूं कि ज ब्रेड है जल्दी लाल हो जाएंगे उलट पलट करते जाए जब गोल्डन ब्राम लाइट गोल्डन ब्राम हो जाए तो इन्हें निकालकर नितारकर टिश्यू पेपर के ओपर साइट पर रख दीजिए जब आटे की लई लगा के सील करके फ्राइ करते है न तो जैसे आप देख सकते हैं हलका सा मार्क रह जाता है कि आपने कुछ लगाया है प्रेड के ओपर पर मैं कभी भी आटे की लई नहीं लगाती हूँ पानी से तो वह बहुती अच्छे से सील हो जाता है जरूरत ही नहीं बिना आटे की लई के बनाए है वह तो आटे की लई का आपको दिखाना के डरने की कोई बात नहीं है अगर आप से कुछ दिखकत हो जाती हूर खुलते हैं यह एक फ्राइ कर के देख लीजिए खुलते हों, तो फिर आप आटे की लई लगा लीजिएगा, मैंने तो in fact फ्रिज में भी नहीं रखा था, मैंने तो डारेक्ली फ्राइंग ही चालो कर दीती, क्योंकि समय नहीं था मेरे पास, तो ये देखिए, बढ़िया से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी लाइट हो रहे और अब इसे कर्मा करम सर्ब कीजिए टमाटर सौस या चटनी के साथ, तो ये थी आज की रेसिपी, अगर आप मेरी रेसिपी बनाएं या पर आपको अच्छी भी लगे तो आप कमेंस सेक्शन में मेरे साथ शेर जरूर कीजिएगा, मुझे आपकी कमेंस परने बहुत अच